विल्कम टो आर यूट्यूब चैनल बंसल अकैडमी स्टूडेंट्स आप सबका पंजापलिस कॉंस्टेवल के आंसर की आ चुकी है और बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारे जो मांक्स हैं वो 40, 45, 50, 55 के राउंड बन रहे हैं बहुत सारे बच्चे पूछने क्या हमें त्यारी करनी चाहिए फिजिकल की की नहीं करनी चाहिए स्टूडेंट्स एक बाद मैं आपको स्पष्ट कर दूँ एक बाद आपको क्लियर कर दूँ कि अगर आपके मार्क्स 45 से 50 के बीच में बन रहे हैं आप अगर जनरल केटेगरी से हैं तो आपको अपने फिजिकल टेस्ट की त्यारी शुरू कर देनी चाहिए बिकॉस टूडेंट्स बहुत जगह आप देखोगे कुछ लोग कहेंगे कि जो कट आफ है वो 80 जाएगी कट आफ 85 जाएगी कट आफ 70 जाएगी इस इट पॉसिबल क्या यह पॉसिबल है जो क सुडेंट्स आपको याद हो तो जब पटवारी का एक्जाम हुआ था बहुत सारे लोगों ने कहा था कि कट आफ जो है वो 85 प्लस जाएगी कितनी कट आफ आप सब ने देखा आप सब लोग इतना ज्यादा यूट्यूब पर इन चीजों को जब सर्च करते हो तो आप इतन कि इसे डिफ्रेंट केटेग्री में फश जाते हो तो आपने लोगों की बातों पर गौर नहीं करना है आपने फिजिकल एफिशेंसी की त्यारी स्टार्ट कर देनी है अग्या ऐसा नहों कि जब रिजल्ट आए और लिस्ट में आपका नाम हो और उस टाइम पर फिजिकल की हो जाओगे कि अब मैं कैसे त्यारी करूंगा तो स्टूडेंट्स इससे बड़िया यह है कि उस टाइम पर त्यारी करने से अच्छा है कि आप फिजिकल की त्यारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए और सबसे इंपॉइंट आपको यह चीज़ समझनी चाहिए कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने सिर्फ एक्जाम यह देने के लिए दिया होगा कि उनकी कितने माक्स आ रहे हैं इस पेपर को देखे उनकी त्यारी किसी और पेपर की होती है बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो मेंटली बहुत स्ट्रॉंग होते हैं जिनके अच्छा स् समझ में आ रही होगी तो आप इस बात को ध्यान से समझिए कि अगर आपके 45 से 50 के बीच में अगर मार्क्स बन रहे हैं तो आपको अपनी फिजिकल की प्रेपरेशन करनी स्टार्ट कर देनी चाहिए सेकिंड स्टुडेंट्स बहुत सारे बच्चों के कोशन यह कमेंट्स आ रहे हैं कि हमें अब्जेक्शन डालनी चाहिए स्टुडेंट्स आप अपनी लॉगिन आईडी पर लॉगिन करिए देन आपको तीसरा कॉलम जो बना हुआ है अब्जेक्शन का आप वहां पर अपनी डाल सकते हैं जिस कोशन पर आपको डाउट लग रहा है आंसर की में आपने चेक किया आंसर की में आंसर गलत है तो आप अपनी ऑब्जेक्शन डाल सकते हैं पर कोशन आपको 50 रुपीज चार्ज पड़ेगा अब किसी बच्चे के माइंड में होगा कि मैंने 10 कोशन के ऑब और कोशन के लिए अलग अलग ऑबजेक्शन डालेंगे माणली मानली अगर आपके फ्रेंड सरकल में दो तीन बच्चे है थीक है तो आप उनसे डिसकस करके आप मिलकर Karl सकते में े परेपरेशन करनी चाहिए मेरे को 45 मार्क्स बन रहे हैं मेरe जो 50 मार्क्स बन रहे हैं इन टाइम पर कोई फायदा नहीं रह जाएगा उस टाइम पर नहीं रेस लगेगी उस टाइम पर नहीं आप से फिजिकल और वह लॉंग जंप हाई जंप हो पाएगा तो सुडेंट्स सबसे बैस्ट है कि आप इदर उदर भटकने से अच्छा है इस अपने आप पर यकीन रखिए ठीक है अपने आप पर विश्वाश रखिए कि अगर मेरे 45 50 55 के राउंड मार्क्स हैं तो मुझे त्यारी करनी चाहिए बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है कि हम त्यारी करें ना करें त्यारी करें आई होप आपको मेरी बास समझ में आ रही होगी स्टुडेंट्स इसी प्रकार की आप इंफोमेशन जो भी आपके एक्जाम रिगार्डिंग इंफोमेशन आपकी एजूकेशन इंफोमेशन हैं उनसे कनेक्ट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वी वीडियो अच्छे लगे होगी जरूर वीडियो को लाइक करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को शेयर जरू करिए थैंक्यू